Shut up and sit down.
योगासन और स्वास्थ्य पर निबंध। योगासन का अर्थ। योगासन शब्द योग तथा आसन शब्दों से मिलकर बना है। शक्ति और अवस्था को योगासन कहते हैं। महर्षि पतंजलि ने योग की परिभाषा देते हुए लिखा है, अपने चित्त, मन की वृत्तियों पर नियंत्रण करना ही योग है। आसन का अर्थ है किसी एक अवस्था में स्थिर होना। इस प्रकार योगासन शरीर तथा चित्त, मन को स्फूर्ति प्रदान करने में विशेष योग देता है। योगासन और खेल। योगासन के अर्थ से स्पष्ट है कि यह एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है। शरीर सौष्ठव प्राप्त करने, नाड़ी तंत्र को सबल बनाने तथा भीतरी शक्तियों को गति प्रदान करने के लिए जो क्रियाएँ की जाती है, वे शरीर को निश्चय ही लाभ पहुंचाती है। शरीर की विभिन्न आवश्यकताओं के लिए विशेष प्रकार के योगासन योग विशेषज्ञ बताते हैं। यूँ तो योगासन व्यायाम और खेल के लाभ लगभग एक समान है, फिर भी योगासन और खेल में लोग अंतर मानते हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि योगासन की थका देने वाली क्रियाओं को छोड़कर शेष शारीरिक क्रियाएँ खेलकूद के अंतर्गत आती है। योगासन से स्वास्थ्य लाभ शारीरिक और मानसिक। योगासन करने से व्यक्ति के शरीर और मस्तिष्क दोनों को लाभ पहुँचता है। शारीरिक स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो योगासन से व्यक्ति का शरीर सुगठित, सुडौल, स्वस्थ और सुंदर बनता है। उसका शरीर तंत्र संपूर्ण रूप से स्वस्थ बन जाता है। पाचन शक्ति तेज होती है और रक्त प्रवाह ठीक बना रहता है। शारीरिक मल उचित रूप से निकास पाते हैं। शरीर में शुद्धता आती है तो त्वचा पर उसकी चमक व तेज झलकता है। भोजन समय पर पचता है, अतः रक्त मांस उचित मात्रा में वृद्धि पाते हैं। शरीर स्वस्थ, चुस्त, दुरुस्त बनता है। दिन भर स्फूर्ति और उत्साह बना रहता है। मांसपेशियाँ लचीली बनी रहती है, जिससे क्रिया शक्ति बढ़ती है और व्यक्ति काम से जी नहीं चुराता। शारीरिक गठन में एक अनोखा आकर्षण आ जाता है। योगासन से ही शरीर में वीर्य कोश भरता है, जिससे तन पर कांति और मस्तक पर तेज आ जाता है। इस प्रकार योगासन करने वाला कसरती शरीर हजारों की भीड़ में अलग से पहचान लिया जाता है। योगासन से स्वास्थ्य लाभ शारीरिक और मानसिक। विचारकों का कथन है, स्वस्थ तन तो स्वस्थ मन। यह कथन शत प्रतिशत सत्य है। योगासन से शारीरिक लाभ तो होता ही है, मानसिक स्वास्थ्य पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दुर्बल और कमजोर तन प्रायः मन से भी निराश और बेचारा सा हो जाता है।
मानसिक स्वास्थ्य पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ आत्मा बसती है। योगासन करके तरोताजा हुआ शरीर अपने भीतर एक विशेष उल्लास और उमंग का अनुभव करता है। प्रसन्नचित्त व्यक्ति जो भी कार्य हाथ में लेता है, अपने सकारात्मक रवैये के कारण उल्लास और उमंग से उसे पूरा करने में स्वयं को झोंक देता है। वह जल्दी हारता नहीं, उसके शरीर की शक्ति उसके कार्य में प्रदर्शित होती है। योगासन से मन में जुझारूपन आता है, जो निराशा को दूर भगाता है। योगाभ्यास से जीवन में आशा और उत्साह का संचार होता है। योगासन से अनुशासन और व्यक्तित्व का विकास। योगासन करने से व्यक्ति में संघर्ष करने तथा स्वयं पर अंकुश लगाने जैसे गुणों का विकास होता है। हृष्ट पुष्ट शरीर, तन और मन दोनों पर अंकुश लगाकर जीवन में अनुशासित रहने की कला सीख लेता है। शरीर का संयम, मन पर नियंत्रण और मानसिक दृढ़ता व्यक्ति को ऐसा व्यक्तित्व प्रदान करते हैं कि वह स्वयं ही सबका आकर्षण और प्रेरणा स्रोत बन जाता है। आज की प्रतिस्पर्धा के युग में योगासन का महत्व निश्चय ही विवाद से परे है।